Welcome दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने axis Bank का जो चेक होता है, इस चेक को कैसे भर सकते हैं। तो दोस्तों, इस चेक को भरने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल हम यहाँ ऊपर से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले डेट वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जिस भी दिन इस चेक के थ्रू पैसे निकालना चाहते हैं या फिर आप किसी दूसरे को भी अगर ये चेक दे रहे हैं तो वो जिस भी दिन इस चेक के थ्रू पैसे निकालेगा उस दिन की दिनांक तारीख आपको यहाँ पर लिख देनी है। जैसे कि अगर आप आज ही इस चेक के थ्रू पैसे निकालना चाहते हैं तो आपको आज की तारीख डालनी है, और अगर आप दो दिन के बाद इस चेक के थ्रू पैसे निकालेंगे तो आपको दो दिन के बाद वाली तारीख डालनी है, और अगर आप पांच दिन के बाद, दस दिन के बाद, जिस भी दिन इस चेक के थ्रू पैसे निकालेंगे उस दिन की दिनांक तारीख आपको यहाँ पर लिख देनी है। और उसके बाद पे वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जिसको भी ये चेक दे रहे हैं तो उसका नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि आप अपने भाई को ये चेक दे रहे हैं तो आपके भाई का नाम लिखना है, आप अपने दोस्त को ये चेक दे रहे हैं तो आपके दोस्त का नाम लिखना है, या फिर आप किसी दुकान वाले को या किसी को भी इस चेक के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं तो उसका नाम लिखना है, या फिर आप खुद ही अपने अकाउंट से चेक के थ्रू पैसे निकाल रहे हैं तो आपको यहाँ सेल्फ लिख देना है। एंड रुपीज वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जितने पैसे इस चेक के थ्रू निकालना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि मैं यहाँ बीस हजार रुपए निकाल रहा हूँ तो मैं यहाँ बीस हजार रुपए मात्र लिख देता हूँ। आप हिंदी या इंग्लिश में किसमें भी लिख सकते हैं। और हाँ दोस्तों, पैसे लिखने के बाद आपको यहाँ पर एक छोटी सी लाइन जरूर से खींच लेनी है, क्योंकि दोस्तों अगर ये चेक किसी गलत हाथों में चला जाए तो भी आपको कोई दिक्कत ना हो, इसलिए आपको यहाँ पर एक छोटी सी लाइन जरूर से खींच लेनी है। एंड फिर से रुपीज वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जितने ही पैसे इस चेक के थ्रू निकालना चाहते हैं वो आपको यहाँ अंकों में लिखना है। जैसे कि मैं यहाँ बीस हजार रुपए निकाल रहा हूँ तो मैं यहाँ बीस हजार लिख देता हूँ। और लास्ट में दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका जो भी नाम है वो यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। तो इसके ऊपर की साइड में आपके जो भी साइन है, जो भी सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पर कर देने हैं। तो साइन करने के बाद दोस्तों चेक के पीछे की साइड में भी आपको दो जगह साइन कर देने हैं। तो इसके बाद दोस्तों आपका Axis Bank का जो ये चेक है ये पूरी तरीके से फिलअप हो चुका है, भर चुका है। तो इसके बाद आपको इसमें कुछ भी नहीं बना है, जो कि एकदम आसान तरीका था। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।